Good morning class first. Subject है आपका Mathematics एंड Unit है हमारी एट मैट्रिक मेजर्स, जिसमें हम कर रहे हैं मेज़रमेंट करना, यानी कि नापना। वेट को हमने इसमें नापना सीखा है, किस तरीके से भार को नापा जाता है और जो हमारी लंबाई है उसे किस तरीके से मेज़र किया जाता है, नापा जाता है। तो आ, किसी भी चीज़ को आपका जो भार है, लेंथ है, आपकी कैपेसिटी है, तो इन सभी को नापने के लिए अलग अलग हम क्या करते हैं, इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं और हम इनकी क्या होती है, अलग अलग क्या होती हैं, यूनिट्स होती हैं, जिससे कि हमें पता लगता है कि ये क्या है, वेट का मेज़रमेंट हो रहा है या लेंथ का मेज़रमेंट हो रहा है। ठीक है, तो आज हम इसका जो लास्ट टॉपिक हम करेंगे, आज चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा ये। ठीक है, तो लास्ट टॉपिक है इसका आपका मेज़रमेंट ऑफ कैपेसिटी। अब मेज़रमेंट ऑफ कैपेसिटी क्या है, अब देखिए, जैसे कि आप तेल लेते हैं, ठीक है, दूध लेते हैं, पानी अगर आप कहीं जाते हैं तो पानी आप बॉटल्स में लेते हैं, तो ये सब किसमें आता है आपका, लीटर्स में। यानी कि किसी भी जो लिक्विड चीज़ें हैं, पद लिक्विड फॉर्म में कोई चीज़ है तो उसे हम, जैसे आपकी कोल्ड ड्रिंक्स हो गई, आपका मिल्क हो गया, ठीक है, आपका पेट्रोल हो गया, तो ये सब कैसे होते हैं, लिक्विड फॉर्म में होते हैं, यानी कि तरल पदार्थ होते हैं। तो इनकी जो, इनको मेज़रमेंट करने के लिए, इनको नापने के लिए हम क्या करते हैं, हम अगर ये कम, इसके लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, लीटर का। अगर आपके पास ज़्यादा अमाउंट में कोई लिक्विड फॉर्म में कोई चीज़ है तो उसे हम क्या करेंगे, लीटर से हम क्या करेंगे, उसको नापेंगे। उसके लिए मेज़रमेंट की जो Unit है वो क्या है आपका, लीटर। ठीक है, अगर कोई छोट कम तरल पदार्थ को हम नाप रहे हैं तो उसके लिए क्या करेंगे हम, मिली लीटर का इस्तेमाल हम उसके लिए Unit इस्तेमाल हम करेंगे। तो कैपेसिटी ही यही होती है कि आपके किसी भी, आप जैसे यहाँ पे देखिए एक लीटर का, यहाँ पे देखिए जो मेज़रमेंट ऑफ मेज़रमेंट करने के लिए एक आपका एक इस तरीके से एक जार है ये, ठीक है, ये टू लीटर का आपका है, ये भी आपका टू लीटर का है, ये आपका क्या है, फाइव लीटर का। तो इस ये जो कंटेनर है इसकी कैपेसिटी कितनी, यानी कि ये कितना अमाउंट में जो लिक्विड है उसको होल्ड कर सकता है। ठीक है, तो ये एक लीटर का, अगर इसमें आप दो लीटर डालेंगे तो क्या हो जाएगा, सारा आपका क्या हो जाएगा, आप अगर दूध इससे नाप रहे हैं, अगर आप तेल इससे नाप रहे हैं, मेज़र कर रहे हैं इसकी कैपेसिटी को, तो वो नीचे गिर जाएगा। तो इसके लिए क्या है, ये अलग आप देखते हैं कि जैसे आपने देखा होगा, आप दूध लेते हैं तो उनके पास इस तरीके से क्या होते हैं, अलग-अलग क्या होते हैं, इस तरीके से नापने के लिए, लिक्विड को नापने के लिए इस तरीके से क्या होते हैं, ये जार होते हैं, अलग-अलग लीटर्स के क्या होते हैं, ये जार होते हैं, जिससे कि आप एग्जैक्ट क्वांटिटी में क्या कर सकें, नाप तोल कर सकें। ठीक है, और आपने ध्यान रखना है कि एक लीटर में कितने मिलीलीटर्स होते हैं, थाउजेंड मिलीलीटर्स आपके होते हैं। यानी कि जब आपके थाउजेंड मिलीलीटर होंगे तब जाके आपका क्या बन जाएगा, एक लीटर। तो आपने इसे कॉपी में नोट डाउन करना है। लेसन नंबर है एट आपका मैट्रिक मेज़र। तो लास्ट टॉपिक आपका आज का ये है मेज़रमेंट ऑफ कैपेसिटी, जिसमें कि हमने जाना है कि जो आपका जो भी लिक्विड फॉर्म में अभी कोई चीज़ है उसे हम नापते हैं, कैसे उसकी मेज़रमेंट करते हैं। तो जो उसकी कैपेसिटी को हम नापते हैं कि कितनी क्षमता है उसके अंदर, तो उस इस तरीके के हम जार्स होते हैं आपके या अलग-अलग तरीके के कंटेनर्स होते हैं जिसमें आपका एग्जैक्ट अमाउंट का क्या लीटर आपका होता है, ठीक है। तो अलग-अलग वेसल्स होते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपने ध्यान रखना है कि स्मॉलर क्वांटिटी के लिए हम क्या करते हैं, मिलीलीटर यूनिट का इस्तेमाल करते हैं, और अगर आपका ज़्यादा है क्वांटिटी ऑफ लिक्विड तो हम उसके लिए क्या करते हैं इस्तेमाल लीटर का। तो कॉपी में भी आप नोट डाउन करेंगे measurement of capacity. The capacity of a vessel is the quantity it's hold. तो कैपेसिटी यही है, यानी कि उसकी क्षमता किसी भी कंटेनर की, वेसल की या कितनी क्षमता है वो लिक्विड को क्या कर सकता है, होल्ड कर सकता है, यानी कि कितने लीटर को वो रख सकता है, ठीक है। To measure the quantity of a liquid, larger quantity के लिए आप लिक्विड को मीज़र कर रहे हैं, अगर ज़्यादा क्वांटिटी है आ, किसी भी तरल पदार्थ की तो उसके लिए हम लीटर यूनिट का इस्तेमाल करेंगे। अगर स्मॉलर है यानी कि कम क्वांटिटी ऑफ लिक्विड की है तो उसके लिए हम यूनिट इस्तेमाल करेंगे मिली लीटर। और आपने अभी सिर्फ आपने यही ध्यान रखना है, ठीक है। आगे जाके आप इसके क्वेश्चंस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो अभी ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं आप इनको अच्छे से समझ लीजिए, याद रखिए कि वन लीटर आपका कितना होता है, थाउजेंड मिलीलीटर, यानी कि जब थाउजेंड मिलीलीटर क्या बनाएगा आपका, एक लीटर आपका बनाएगा। तो ये आपने क्या करना है, इसको अच्छे से लर्न करेंगे आप। यहाँ पे देखिए पेज नंबर 128 में आप इसे बुक में ही करेंगे। आपने इसको आपने पढ़ लिया है, समझ लिया है कि लीटर क्या होता है, ज़्यादा होता है, मिलीलीटर क्या है आपका कम है। तो अगर यहाँ पे देखिए ये आपकी कार है, तो यहाँ पे क्या क्वेश्चन आपको दिया है, the amount of a petrol in a car tank. अगर कार के टैंक में आप पेट्रोल डलवाना चाहते हैं तो आप इसमें क्या करेंगे, तीस मिलीलीटर डलवाएंगे कि तीस लीटर आप क्या करेंगे अपनी कार में पेट्रोल डलवाएंगे। तो जो भी आपको सही आंसर इसका लगता है तो आप उस पर क्या करेंगे, टिक करेंगे। या यहाँ पे बॉक्स बना है, अगर आपको ए लगता है तो आप यहाँ पे ए यानी कि थर्टी मिलीलीटर लिखेंगे, अगर आपको बी लगता है तो आप थर्टी लीटर यहाँ पे लिखेंगे। ध्यान रखना है मिलीलीटर का और लीटर का। इसके बाद है आपका देखिए the amount of a juice in an orange. अगर आपके पास, आप जैसे आजकल ऑरेंज खा रहे हैं, ठीक है, तो अगर आप उसका जूस निकालना चाहते हैं तो अगर आपके पास एक आ, सिर्फ एक ऑरेंज है तो आप उसमें से फिफ्टी मिलीलीटर आप जूस निकालेंगे, निकल पाएगा कि फिफ्टी लीटर। तो आपको देखना है कि मिलीलीटर में आएगा जूस या फिफ्टी लीटर्स में।
बहुत ध्यान से करना है। इसके बाद है आपका the amount of ink in. अब आप इस तरीके के इंक पेन देखे होंगे आपने, ठीक है, उसमें टू मिलीलीटर आपका इंक आएगी कि टू लीटर इंक उसमें आएगी। तो आप अपने पेरेंट्स की हेल्प ले सकते हैं इसमें, ठीक है। इसके बाद है आपका the amount of water in a washing machine. अब देखिए वॉशिंग मशीन में 25 मिलीलीटर पानी आएगा कि 25 लीटर पानी इसमें आएगा, तो ये आपने क्या करना है, ध्यान आपने रखना है। तो यहाँ पे मैं एक आपको यहाँ बता देती हूँ the amount of juice. अब देखिए एक जूस है तो उसमें मिली लीटर तो आएगा नहीं, 50 लीटर तो क्या हो जाएगा आपको, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा आपका 50 मिलीलीटर क्या आएगा यहाँ पे इसका आंसर, क्योंकि कम जूस निकलेगा तो कम के लिए हम अमाउंट के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं हम मिली लीटर। तो यहाँ पे आपने ये इसे करना है, इसे आप कॉपी में नोट डाउन करेंगे और जो भी इसके पॉइंट्स है आपने क्या करना है उसे लर्न करना है। चैप्टर आपका ये कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका जो आपका लास्ट टॉपिक है, लास्ट चैप्टर है सॉरी, Unit nine geometrical shapes, ये हम करेंगे। तो शेप्स आप इसको आप एक बार देख लेना आप चैप्टर को, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम अपना नाइन्थ लेसन अपना स्टार्ट हम कर देंगे। So thank you class.